All I am Rohit from Mahajan Trader. So guys आज हम बात करेंगे HATHWAY CABLE के बारे में। सो गाइस HATHWAY CABLE में क्या गिरावट ख़त्म हो गई है? क्योंकि जिस तरीके से स्टॉक तगड़े रिटर्न दे रहा है, आज जिस तरीके से स्टॉक में तेज़ी देखने को मिली है, उससे क्या ऐसा हम सोच लें कि गिरावट ख़त्म हो गई है? तो गाइस नहीं, यहाँ पर आगे क्या होगा आज हम देखेंगे। कुछ आईएमपी लेवल है स्टॉक के, वो हम देखेंगे। और साथ ही गाइस यहाँ पर तेज़ी का कारण सीधा सा है, आज मार्केट अप साइड की ओर मूवमेंट कर रहा है। बैंक निफ्टी निफ्टी आज बिल्कुल यहाँ पर मूड में नज़र आ रहे हैं और ऊपर की ओर जाते हुए नज़र आ रहे हैं और काफ़ी सारे स्टॉक्स जो है वो ऊपर की ओर हमें मोमेंटम करते हुए नज़र आ रहे हैं गाइस। तो जिसी कारण से यहाँ पर HATHWAY CABLE भी बढ़ रहा है, बट लेवल्स जो ऐसे है जो आपको काफ़ी ज़्यादा समझना ज़रूरी है, तो उन लेवल्स को समझने की कोशिश करेंगे। तो चलते हैं HATHWAY CABLE के ऊपर। सो गाइस यहाँ पर मैं आ गया हूँ HATHWAY CABLE and Datacom Limited के ऊपर। यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक कहाँ पर ट्रेड कर रहा है, तो अठारह रुपये पचास पैसे के प्राइस पे स्टॉक ट्रेड कर रहा है। एक रुपये पच्चीस पैसे तक की बढ़त हमें आज इस शेयर में देखने को मिली है। 7.25% के हिसाब से स्टॉक ऊपर की ओर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो गाइस क्या ये तेज़ी कंटिन्यू रहेगी, तो इसके लिए हमें समझना होगा इसके चार्ट को। तो गाइस बढ़ते हैं आगे और चलते हैं इसके चार्ट को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर गाइस मैं आ गया हूँ इसके चार्ट के ऊपर और हम काफ़ी टाइम पहले से ही इस पे काफ़ी कुछ एनालिसिस कर चुके हैं और उसके बेसिस पे मैंने पहले भी कई सारे लेवल्स आपके साथ शेयर किए थे। और यहाँ पर आप देखो तो स्टॉक रेजिस्टेंस सपोर्ट यहाँ पर शो कर रहा था काफ़ी टाइम से। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक अच्छा खासा ट्रेड कर रहा था गाइस, चौबीस रुपये के आसपास ट्रेड करने वाला स्टॉक सीधा नीचे की ओर आ गया था। और जब इसमें जब ब्रेकडाउन मिला था, यहाँ पर इस लेवल पे जब ब्रेकडाउन मिला था, तब स्टॉक में एक चीज़ हमें क्लियर हो गई थी कि एक बड़ा फॉल आएगा। तभी मैंने क्लियरली वीडियोस बनाए थे और मैंने यहाँ पर बोला था कि गाइस यहाँ पर अगर आपको बचना है तो एग्ज़िट करके निकल जाओ, नहीं तो आपको लॉस होगा। और बिल्कुल यहाँ पर एग्ज़िट जिन्होंने कर दिया होगा उन्हें यहाँ पर डाउनफॉल यहाँ पर उन्हें सहना नहीं पड़ा होगा, फिर स्टॉक नीचे की ओर आया। तो यहाँ पर जो बढ़त आपको देखने को मिल रही है वो बढ़त कहाँ तक हो सकती है, तो गाइस यहाँ पर अगर देखा जाए तो इस लेवल पे सपोर्ट लेता हुआ स्टॉक ऊपर जा रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि क्यों हम इतना बेरिश है इसमें। तो यहाँ पर यहाँ पर से नीचे आया, फिर यहाँ पर से नीचे आ सकता है। तो यहाँ पर अगर मैं कहूँ तो नीचे यहाँ पर दूर रहना ही ठीक होगा, क्योंकि स्टॉक में इस लेवल को अगर आप समझोगे तो वो जो डेविड टाइम फ्रेम पर बनाया था और डे वन टाइम फ्रेम का लेवल ए रहा और उसके लेवल्स यहाँ पर मैं आपको और डिस्कस कर देता हूँ। वन वीक के टाइम फ्रेम पर आप और भी ज़्यादा बेयरिशेस में होने वाले हो क्योंकि यहाँ पर रेजिस्टेंस सपोर्ट का गेम चल रहा है। बिल्कुल स्टॉक ऊपर गया फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, कुछ इस तरीके का लेवल्स है। और यहाँ पर बड़े लेवल्स की अगर बात करें तो यहाँ पर बड़े टाइम फ्रेम पर, यानी मैं बात करूँ अगर यहाँ पर देखा जाए तो एक महीने के टाइम फ्रेम पर क्या लेवल्स है, यहाँ से अगर देखा जाएगा स्टॉक नीचे आया था बट सपोर्ट कहाँ लिया था, यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर स्टॉक ऊपर गया, फिर स्टॉक सपोर्ट लेने नीचे आया, फिर सपोर्ट लेने नीचे आया, फिर रेजिस्टेंस लेके फिर स्टॉक नीचे की ओर आ रहा है। तो यहाँ पर लेवल क्या हो गए, तो गाइस यहाँ पर मैं बाइंग के लिए तभी कहूँगा जब ये इस लेवल पे सपोर्ट लेने आएगा। जैसे ही इस लेवल पे स्टॉक सपोर्ट लेता है बिल्कुल आप बाई की ओर जा सकते हो। उसके बाद यहाँ पर तगड़े रिटर्न बनने वाले हैं आपके HATHWAY CABLE में। तो गाइस यहाँ पर बस लेवल का वेट करो और यहाँ से जो यहाँ पर तेज़ी आएगी काफ़ी तगड़ी आने वाली है। सो गाइस यहाँ पर लेवल्स तो मैंने बता दिए। मार्केट कैप की बात करें तो three point twenty seven thousand crore का इसका मार्केट कैप है। बात करें पी रेशियो की तो 18.73 का पी रेशियो है। ओपन हुआ था शेयर सत्रह रुपये चालीस पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था अठारह रुपये नब्बे पैसे का, लो लगाया था सत्रह रुपये पैंतीस पैसे का। वही अगर बात कर ले फिफ्टी टू वीक्स का हाई क्या कहता है तो उनतीस रुपये पच्चीस पैसे का हाई है, सोलह रुपये अस्सी पैसे का लो भी आपको देखने को मिल रहा है। वही अगर बात कर ले गाइस प्राइस परफॉर्मेंस स्टॉक का क्या है तो देखें तो यहाँ पर वन वीक का zero point twenty seven percent है जो है माइनस में, और सॉरी प्लस में, वन मंथ का माइनस है, बाकी आपको तीन सालों का बिल्कुल माइनस में दिखेगा। आज तगड़ा ट्रेड वैल्यू देखने को मिला, लगभग 82 लाख के आसपास का ट्रेड वैल्यू है। हो सकता है जाते जाते वन करोड़ में भी कन्वर्ट हो जाए। वही यस्टरडे का तो नॉर्मल ही था। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में 86% जो लोग हैं बाई करने के लिए यहाँ पर कह रहे हैं, यहाँ पर 14% लोग हैं जो कह रहे हैं यहाँ पर सेल करने के लिए। तो गाइस यहाँ पर HATHWAY CABLE को लेकर काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली है। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। सो गाइस चलते हैं, बाय।